Back to my new video. इस वीडियो एक है सेविंग अकाउंट, एक है NC SB account. इसका मतलब क्या होता है और कंपनी से कम प्राइस में आप आईडी कैसे लीजिएगा उसके बारे में बताएंगे। ए टू जेड इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम का वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो जैसे कि इस एप्लीकेशन में क्या करना होगा, IYDA Payment Bank एप्लीकेशन को लॉगिन कर लेना होगा। जैसे आप लॉगिन कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए गाइस क्या लिखा है, सबसे ऊपर में बैंकिंग सर्विस जो लिखा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। देन जैसे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो सेविंग अकाउंट में क्या है, यहाँ पे एक बार चेकआउट इसको कर लेते हैं लॉगिन करके। जैसे यहाँ करेंगे देखिए यहाँ पे एक अकाउंट, दो अकाउंट, तीन अकाउंट, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यहाँ पे आठ बैंकों का यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या है, NC SB account जो लिखा है इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसको गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह और आठ, टोटल बारह और आठ हो गया बीस। बीस बैंकों का आप अकाउंट ओपनिंग यहाँ से कर सकते हैं। तो इसमें सेविंग अकाउंट इसमें भी हो गया सेविंग अकाउंट और NC SB मतलब सेविंग अकाउंट, ये भी हो गया सेविंग अकाउंट। तो दोनों में से जिसका भी आप चाहिए उसका आप अकाउंट ओपनिंग आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों अकाउंट ही हो गया। जैसे अब यहाँ पे कीजिएगा तो इसमें हो गया क्या, सेविंग अकाउंट में आपको ज़्यादा के इसमें आपको ज़्यादा कमीशन मिलेगा, इसमें आपको थोड़ा कम कमीशन मिलेगा। NC SB account जो है इसमें आपको थोड़ा कम कमीशन मिलेगा, अस्सी रुपये से ले लेके इसमें डेढ़ सौ तक सेविंग अकाउंट में मिलता है। इसमें एन सी अकाउंट में आपको कितना मिलेगा, अस्सी रुपये मिलेगा मात्र। और इसमें एस बी ये सेविंग अकाउंट जो लिखा है इसके ऊपर जैसे क्लिक कीजिएगा इसमें आपको डेढ़ सौ तक कमीशन आपको मिलने वाला है। तो वही हो गया, आप लोग बहुत बार कमेंट करते रहते हैं, इसके बारे में सोचा बता देता हूँ। रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर या फिर आप स्टेट हेड या फिर फ्रेंचाइजी आप लेना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर है, वहाँ से कॉन्टैक्ट करके व्हाट्सअप करके आप आसानी से ले सकते हैं, या फिर हमारे वेबसाइट से भी परचेस कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम है Ajit Tips डॉट इन। तो गाइज आप लोगों को थोड़ा सारा इन्फॉर्मेशन बता दिए। कंपनी से सस्ते हमें, अगर कंपनी एक हज़ार में दे रहा तो उसका फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में आपको मिलेगा हमारे पास आईडी। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, उसे करके आप ले सकते हैं आसानी से। तो इसके बारे में अगर समझ गए तो आप लोगों को यही बताना था आप लोगों को, तो यहाँ पे समझ ही गए होंगे आप लोग। तो चलिए thanks for watching this video, bye.